मेरा राष्ट्र पहले कहाँ था, आज कहाँ जा रहा है, आप ये देखिए।
मुद्दा यही है कि बस भाजपा योगी जी जी।
बस भाजपा और कोई मुद्दा नहीं हाँ?
और कोई मुद्दा नहीं है।
हम वाइफ जो हैं महिलाएं घर में पतियों से डर के नहीं रहती।
दिक्कत की
हम कांग्रेस साथ रहेंगे, ज़िंदगी मर जाएँगे, इसी में जिएँगे, इसी में देख लो हमारा हाथ बिजली में चपका हुआ है।
दिन की रोशनी ख्वाबों को सजाने में गुजर गई, रात की नींद बच्चों को सुलाने में गुजर गई। जिस घर पे मेरे नाम की तख्ती नहीं थी, सारी उम्र उस घर को सजाने में गुजर गई। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं आधी आबादी यानी नारी शक्ति की। कहते हैं कि महिलाओं के बिना सृष्टि की कल्पना भी नहीं की जा सकती और ऐसा ही कुछ हाल सियासत में भी है। उत्तर प्रदेश के चुनाव बहुत ही करीब है। हर एक सियासतदान, हर सियासी पार्टी आधी आबादी को अपनी तरफ लुभाने की कोशिश कर रहा है। कांग्रेस ने तो अपना पासा फेंक भी दिया, कहा 40 प्रतिशत टिकट महिलाओं को देंगे। इस वक्त हम उन्नाव में मौजूद हैं, एक पार्क है यहाँ पे, निराला पार्क कहते हैं। यहाँ कुछ महिलाएं बैठी हैं, उनसे ही बात करते हैं। नमस्कार, कैसी हैं?
जी बहुत अच्छे हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम साधना दीक्षित है।
साधना दीक्षित जी। साधना जी बताइए, चुनाव वुनाव में इंटरेस्ट रखती हैं आप लोग?
बहुत रखते हैं।
बहुत रखती हैं।
जी।
क्या लग रहा है माहौल महिलाओं के हिसाब से?
महिलाओं के हिसाब से सारी महिलाएं मोदी और योगी जी के साथ हैं।
कारण?
कारण तो आप लोग भी जानते हैं कि जितना महिलाओं के लिए हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी और योगी जी कर रहे हैं, आज तक किसी भी किसी भी नेता ने नहीं किया है। सुदूर बैठे प्रधानमंत्री दिल्ली में बैठे यहाँ गांव की एक एक महिला के बारे में सोचते हैं, शौचालय बनवाते हैं। आप लोग सभी लोग जानते हैं, एक उज्ज्वला गैस योजना की योजनाएं देते हैं। एक महिला जब घर में खाना बनाती है,
लेकिन सिलेंडर तो जल अब जला ही नहीं पा रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि इतना महंगा हो गया, सिलेंडर तो दे दिया मोदी जी ने, अब तो इसे घर में रखना भी मुश्किल है, हजार रुपए का सिलेंडर आ रहा है।
ऐसा तो कौन बोल रहा है, हमको तो नहीं लगता है।
अरे बहुत महंगाई नहीं लग रही आपको?
नहीं, हमको तो नहीं लग रही है। हमारा राष्ट्र, मेरा राष्ट्र पहले कहाँ था, आज कहाँ जा रहा है, आप ये देखिए।
आप भी काम, आप भी काम, आप
धारा 370 किसने हटवाई?
महंगाई कहाँ गई?
महंगाई, अरे आप महंगाई की बात क्यों करते हैं, अपने राष्ट्र निर्माण की बात करिए ना।
अरे आप, अरे तो घर में पेट में भोजन जाएगा तब तो राष्ट्र निर्माण में ताकत से लगिएगा।
महंगाई, महंगाई चाहे जितनी नहीं, मैं नहीं, कोई मुद्दा नहीं, हमें योगी और मोदी जी ही चाहिए राष्ट्र निर्माण के लिए, मोदी जी और योगी जी।
कोई मुद्दा नहीं महंगाई महिलाओं के लिए, मतलब भूखे भी रहे लेकिन योगी मोदी चाहिए।
जी जी जी, भूखे रहेंगे लेकिन योगी मोदी को ही वोट देंगे।
हाँ,
थोड़ा तो देखिए महंगाई का कुछ ना कुछ तो असर सब जगह होता है और सबके ऊपर पड़ रहा है। गैस के ऊपर भी असर पड़ा है और जो दालें महंगी हुई हैं, ऑयल महंगा हुआ है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन जब बढ़ेगा तो बट ऑब्वियस सी बात है कि बाकी चीज़ें भी बढ़ेंगी।
तो आप पे कुछ असर हो रहा है महंगाई का?
हम लोग बाकी चीज़ें जब सारी चीज़ें मैनेज करेंगे तो गृहिणी कोई भी हो वो सारी चीज़ें मैनेज करके ही चलती है। जितनी हमारी चादर होगी उतना ही तो हम पैर फैलाएंगे।
मैनेज करने में मुश्किल हो रहा है?
नहीं, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं।
नहीं चुनाव में तो फ़िलहाल इंटरेस्ट नहीं रखते हैं।
हम्म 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 हम्म। तो क्या लग वोट वोट तो करती होंगी?
नहीं बिल्कुल वोट करते हैं।
वोट करते हैं।
जी।
कोई मुद्दा होता होगा वोट करते वक्त?
मुद्दा यही है कि बस भाजपा योगी जी जी।
बस भाजपा और कोई मुद्दा नहीं। हाँ?
और कोई मुद्दा नहीं है।
गजब का मुद्दा है ये तो।
जी।
ये कौन सा मुद्दा है? बस भाजपा।
अरे हर चीज़ के लिए जैसे महिलाएँ घर से बाहर निकलती थी हर चीज़ को करने के लिए वो हिचकती थी उनको डर लगता था।
हम्म हम्म पहले नहीं निकलते थे पहले आप बाहर
पहले निकलती थी लेकिन बहुत सारी बहुत इतना ज़्यादा क्या बोले अब उस चीज़ को डर लगता था गुंडागर्दी थी बहुत ज़्यादा होती थी।
डर लगता था। गुंडागर्दी थी छेड़खानी होती थी।
आज के दिन बिल्कुल स्वतंत्र हैं महिलाएँ कुछ भी कहीं पे भी जाएँ।
यहाँ यहाँ भी कुलदीप सिंह सेंगर टाइप के लोग थे।
क्यों नहीं थे? बहुत ज़्यादा थे <laughs> कुछ भी हो लेकिन ये फ़िलहाल जो पहले गुंडागर्दी होती थी अब वो चीज़ नहीं होती है।
अरे वो आप ही के bjp वाले ही थे। हम्म अब नहीं होती।
नहीं होती है हर जगह पुलिस हर जगह हर जगह सारी सुविधाएँ रखी हैं कहीं पे भी कुछ भी नहीं हो सकता है।
काम काजी हैं आप?
जी।
क्या करती हैं?
वैसे फ़िलहाल तो अभी घर ही पे रहते हैं।
अभी फ़िलहाल घर पे ही रहते हैं।
जी।
अच्छा ये बताइए महिलाओं के लिए ये जो सिलेंडर वगैरह 400 600 के सिलेंडर अब हज़ार रुपए का हो गया ये चुनाव में कोई मुद्दा बन पाएगा?
जी।
महंगाई कोई मुद्दा होगा?
महंगाई का कोई मुद्दा नहीं होगा।
अच्छा।
इश्यूज बनाएंगे तो बहुत अच्छा। अब आप कहिए हमारे यहाँ भी आपने
अभी उन्नाव में ही घटनाएं हुई हैं।
हाँ बहुत घटना क्या तब नहीं होती थी सपा में? आप बताइए घटना ये कहिए कि हाँ जहाँ सौ होती थी वहाँ साठ होती, मैं मानने को तैयार हूँ, लेकिन सौ से साठ तो हुई भाई, ये देखिए।
तो वही कह रहे हैं। यही पूछ रहा था मैं यही पूछ रहा था। यही पूछ रहा था मैं यही जानना चाह रहा था आपसे हाँ।
<laughs> और पहली बार जो अभी आपने एक बगल में मैम से पूछ रहे थे कि कुलदीप सेंगर और ये लाइक ऑल that कि वो bjp, तो मेरा एक बस मोटिव है इस बार सरकार से कि आए मानती मैं भी हूँ पूर्णतः भाजपा को कि जैसे दस नब्बे बहुत अच्छा, एक अब कम से कम सौ नंबर पे आ तो जाती है।
हम्म
एक प, पहले नहीं आती थी, मैं खुद भुक्तभोगी हूँ, मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ।
हम्म पहले पहले नहीं आती थी। अच्छा सिर्फ़ ऐसा। अच्छा।
अब कम से कम वाइफ जो हैं महिलाएं घर में पतियों से डर के नहीं रहती, सबसे बड़ा मुद्दा।
हम्म। अच्छा।
<laughs> बहुत इजीली, बहुत इजीली रहती उन्हें, और पतियों को डर है कि महिलाओं को बहुत ज़्यादा वो पावर मिली है।
अच्छा। हम्म हम्म।
कुछ अच्छा
मनीष एक मुद्दा और पति पत्नी। अब इसमें भी भैया वोटों का बंटवारा होगा।
कुछ कुछ पूंछ पे रहता है, उनको डर रहता है कि नहीं दहेज प्रथा को लेके अब आदमी डरने लगा, महिलाओं को कुछ तो स्थान हुआ है,
हाँ आगे चलिए। हाँ। मतलब ठोक देंगे वाला वो चल रहा है नहीं?
नहीं ठोक देना। अच्छा उसमें दो पॉइंट है, कुछ महिलाएं अच्छा है, कुछ इसका नेगेटिव पॉइंट्स हैं।
जी।
कुलदीप भैया वाले केस में मैं उसके एकदम सख्त विरोध हूँ, भैया का कोई नहीं, लेकिन उन महिला ने उसको यूज, मतलब अब कोई मैं हूँ उस पर एक कानून मैं चाहती हूँ, मेरा ये काफ़ी टाइम से सबसे कहना भी है कि जो ये रेप कांड होता है इसमें तह जाने, कभी कभी रेप में हर पुरुष गलत नहीं होता है।
हम्म हम्म हम्म।
मैं शुरू से ये बात कह रही हूँ, बहुत टाइम से मेरे पास।
अरे चलिए ये बताइए सुरक्षा की बात होगी महंगाई कितना बड़ा मुद्दा होगा?
हाँ जी देखिए महंगाई कब सही कब कम, हम देखिए अभी पेट्रोल चाहे दो सौ रुपये में हो जाए तब भी हम चलें। क्या अगर आप साइकिल से चलिए काहे चलिए उसमें? जब ज़्यादा ज़रूरत तो कम लगाइए।
तो तो फिर देश तो ऐसी कैसी तरक्की कि हम गाड़ी से उतर के साइकिल पे आ जाएँ?
ऐसा नहीं कि गांधी जी गांधी जी ने नहीं ऐसा मत कहिए। ये तो हमारे पे हम, हम उन्होंने थोड़ा कहा कि आप डेली पेट्रोल से आप गाड़ी से चलिए।
हाँ। तो कैसे चलेंगे फिर?
मैं चलती हूँ मैं कम जब ज़्यादा ज़रूरत हो देखिए मैं कहीं से
अरे मुझे मुझे डेली 300 किलोमीटर चलना होता है तो मैं कैसे साइकिल से चलूँगा?
मुझे भी चलना होता तो मैं बाइक रखे हूँ। तो मत चलिए क्या पहले होते नहीं थे इंसान?
तो काम छोड़ दूँ?
काम मत छोड़िए करिए अपने हिसाब से करिए।
तो उस हिसाब से पैसे बढ़ नहीं रहे।
और महँगाई अच्छा ये देखिए आपने ये देखा आवा महँगाई मुद्दा उसको इशू ही गलत बनाया जा रहा है।
तो महंगाई मुद्दा नहीं होगा। महंगाई मुद्दा नहीं होगा। मुद्दा होगा या नहीं? महंग चीज़ें तो महंगी हुई है, मुद्दा होगा या नहीं होगा?
हाँ ये तो हम आप में रखने वालों को मेंटालिटी है ना कौन क्या रखता है।
अरे मैडम मेंटालिटी नहीं, पर्स से पैसे निकलते हैं, बटुआ खाली होता है, हा?
पर देखिए सौ करोड़ लोगों को टीका लगा है टैक्स तब भी पड़ते थे तब क्या मिला? कम से कम हम ये सोच रहे हैं कि हमने इतनी महिलाओं को इतने पुरुषों का हमारे पैसे से टीका लगा। हम ये सोचते हैं राम मंदिर बनना उसमें पैसा हज़ार पैसा तब भी गया। बने चाहे ना लेकिन हम आजीवन इस पीढ़ी से लगा के आगे आने वाली पीढ़ियों में कह पाएँगे हमने पैसा दिया। पैसा तब भी जा रहा।
तो आप, आप आपको लग रहा है मोदी योगी चलेंगे?
नहीं he is the best वो तो है ही है बहुत अच्छे उनके काम। हाँ एक बात कहूँगी उनके कुछ नियम नीचे आते आते पारित होने में हमारे जो भी विधायकगण होते हैं मैं किसी स्पेसिफिक किसी का नाम नहीं लूँगी लेकिन वो कितना क्रियान्वित उसको कर पाते हैं।
आपके विधायक कितना कर पाते हैं?
अब
उन्नाव में आपका कौन सा विधानसभा है?
हमारा ये सदर है पंकज भैया हमारे यहाँ विधायक।
तो महंगाई कोई मुद्दा नहीं है।
कोई मुद्दा नहीं महंगाई।
हाँ?
महंगाई हम कमाते हैं हमारी सैलरी भी तो ज़्यादा होगी भाई साहब।
अरे आप सिर्फ अपने ही बारे में सोच रही हैं और औरों के बारे में सोचिए ना।
नहीं सब के बारे में कौन नहीं कमाता? पहले वर्कर की तीस रुपए होती थी।
हाँ।
भैया एक सेकंड एक सेकंड प्लीज़। पहले वर्कर तीस रुपए पे मजदूरी करता था आज वही वर्कर पाँच सौ रुपये लेता है। तो वो पाँच सौ रुपये भी तो हम हम ही देते हैं।
तो मतलब कोई मुद्दा नहीं रहेगा।
कोई मुद्दा नहीं है कोई मुद्दा नहीं हमारी अर्निंग भी उतनी हो रही है।
अच्छा, ये जो हिस्से ये जो हिस्सेदारी देने की बात हो रही है राजनीति में, कांग्रेस की तरफ से ये कहा गया है कि 40% उम्मीदवार महिलाओं महिलाएं होंगी, ये कितना असर डालेगा महिलाओं पे?
जी। महिलाओं पे कोई असर नहीं डालेगा कोई असर नहीं डालेगा।
कोई असर नहीं डालेगा ये।
महिलाएं सब समझ रही हैं महिलाएं जो महिलाओं के साथ अत्याचार होते थे वो कम से कम खड़ी तो हो सकती हैं।
हम्म
इसलिए हमारे दिमाग में क्या मुद्दे उठते हैं? सबसे पहला मुद्दा हमारे रसोई से उठता है, महंगाई का।
हम्म
दूसरा मुद्दा हमारी अपनी सुरक्षा, हमारा अपना स्वाभिमान, हमारी अपनी मान्यता, हमारे ये मुद्दे उठते हैं।
हम्म
तीसरा मुद्दा ये हम उठाते हैं कि हमारे घर को, हमारे परिवार को, हमारे देश को आगे लेकर कौन जाएगा, इसे आगे कौन बढ़ाएगा।
हम्म। तो इन इन मुद्दों पे ये अभी की जो सरकार है उसे कितना नंबर देती हैं आप?
जी जी। उससे मैं ये कहूँगी कि शायद मेरे पास अब कोई नंबर ही नहीं बचा है देने के लिए।
इतना बढ़िया काम कर गए।
इतना बढ़िया काम किया है कि आप पूछिए नहीं, इतना बढ़िया काम किया है उन्होंने कि जो अब तक हमारे पास था वो अब हमारे हाथ में नहीं है।
हाँ, हाँ। जैसे?
जैसे कि हमारा रेलवे बिक चुका है, जैसे कि हमारी बिजली प्राइवेट हो चुकी है, जैसे कि हमारी
हाँ, हाँ। तो ये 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 महिला के मुद्दा ये महिलाओं के मुद्दे हैं।
महिलाओं का मुद्दा अब आप देखो, मैं आपको जी हाँ हाँ।
आप महंगाई की आपने बात की, वो मैंने मान ली। सुरक्षा के बारे में तो ये कहा जा रहा है कि पहले जो सरकार थी और अब के हालात में फ़र्क आया है।
हम्म। हम्म हाँ फ़र्क आया, लेकिन वो शायद फ़र्क पॉजिटिव नहीं है, हमें तो भैया नेगेटिव दिखता है वो फ़र्क।
जैसे कोई उदाहरण उन्नाव के बारे में बताएं आप।
जैसे कि महिलाएं, हाँ देखिए आपको हम बताएंगे, जैसे कि एक हमारे नेता थे, ठीक है, बांगरमऊ से, उनके घर वालों के ज़रिए से महिलाओं का शोषण किया जाता है, किसानों का शोषण किया जाता है।
हम्म। हम्म।
इसका जिम्मेदार कौन है? जब हमारे नेता जो हमारे देश को संभाल रहे हैं वही महिलाओं का, गरीबों का, किसानों का शोषण करना शुरू कर देंगे तो हमारे देश को आगे लेके कौन जाएगा?
आज मुद्दे होंगे इस बार।
हम मुद्दे यही हैं कि जो औरतें सोच रही हैं कि हम सब सरकारों को देख लिया, बच्चे पढ़े लिखे घूम रहे हैं, नौकरी कहीं नहीं, क्या खाएँ क्या पिएँ और क्या घर का गुजारा करें। महंगाई वो देखो सिलेंडर कितना महंगा हो गया। अब वही बोलेगा जो पाँच सौ की साड़ी पहनेगा वही बोल पाएगा, और जिसके घर में नौकरी वही बोल पाएगा।
हम्म।
हम लोग तो दस रुपये की साड़ी पहनेंगे तो हम बोल का पाएंगे, सोचने वाली बात है। तो वही बोलेगा पैसा वाला पैसा बोलेगा, गरीब तो गरीब वही गरीब की तरफ जाएगा।
कह रहे किचन जो है हिल रहा है, रसोई हिल रही है, है?
हैं? हाँ, अब बताओ खाने के लिए नहीं बच्चे के कहीं का खाएं, सब्जी वो भी महंगी पच्चीस रुपया किलो आलू।
तो दस्तरखान छोटी हो गई है?
अब छोटी हुई जो भाई उनके ज़माने में यहाँ क्या हम किया, हमारे बच्चों कहने लगे तुमको करो वोट वोट, सब लोग बहना मुसलमान को सबको वोट दिलाया।
हाँ।
हमारे बच्चे सब पढ़े लिखे एम ए बी से करें, सब बैठे हैं, क्या खाएं बच्चे। रोते हैं कि हमारे बच्चे नौकरी लग जाते तो हमारा घर संभल जाता है, घर अभी तक गिरा पड़ा है।
घर गिरा पड़ा है आपका?
और का घर गिरा पड़ा है दीवारें, तो हम कैसे बन, हमारे बच्चे को रोटी रोजी तो हम क्या करके खिलाएंगे।
तो सर सरकार तो कह रही है कि हम घर बनवा रहे हैं जिनके पास छत है।
अरे सरकार वही है, वो आज आज बनवा रही, कल वही का कर्जा ले गई, कर्जा दे के दे रही हो, किसे दे रही है? कांग्रेस जमाने में ईदगाह में जमीनें बटी थी, आज उसी के जमीन का कर्जा दे रही है, हम कैसे मान लें?
अच्छा, कांग्रेस के ज़माने में कह के दिया गया कि फ्री ज़मीन है और अब कह रहे हैं उसका पैसा दिया जाए।
फिर ही सबको जमीनें बटी, अब पैसा देवे के ढाई लाख दे रहे हैं, वहीं बाद वसूली करी है, काहे नंबर दे रहे हैं, क्यों मकान में नंबर डाल रहे हैं, हैं?
अच्छा,
और हम पाँच एक हज़ार तुम आप सदरी पहने हो, हम तुमसे दो रुपये ओढ़े हैं बैठी हैं, तो तुम्हारी नहीं, आप तुम्हारी वैल्यू तुम्हारी ज़्यादा है तो तुम बोलोगी, हम थोड़ा बोलेंगे।
अब मेरी सदरिया क्यों देख रहे हैं आप? <laughs> हाँ, हाँ, हाँ,
तुम नहीं बोलते हो, तुम्हारी जबान बोलती है कि हमारे पास पैसा तो हमारे पास ग्रुप है।
हाँ।
हम तो वैसे जैसे हैं तैसे अभी तक देंगे, वैसा ही उन्हीं को प्रियंका को देंगे।
अरे हम भी तो वैसे ही हैं।
मैं ज़िंदगी सर्विस किया, सर्विस हमारी मिल बंद करा दिया है जब इंदिरा गांधी मरी, आज तक हमको रोटी रोजी नहीं मिली।
हाँ।
अब जब बच्चों को जैसे तैसे पढ़ा पाया मजदूरी तजदूरी के, तुम्हारे बच्चों को सर्विस नहीं मिली।
तो आपके साथ दिक्कत किसके साथ है? कांग्रेस ने आपके साथ दिक्कत की?
हम कांग्रेस साथ रहेंगे, ज़िंदगी मर जाएंगे, इसी में जिएंगे, उसी में देख लो हमारा हाथ बिजली में चपका हुआ है।
इसलिए महंगाई मुद्दा है, बट जहाँ पर भी मेरे सेल्फ के स्वाभिमान की बात आती है, मेरे आस पड़ोस में मेरी सुरक्षा की बात आती है, मेरी बच्ची की सुरक्षा की बात आती है और जो नए नए रोजगार डेवलपमेंट की बात है वो उसकी बात आती है, तो फिर मैं ऐसे व्यक्ति को चुनना पसंद करूँगी जहाँ पर ऐसे व्यक्ति को जो कि हमें सुरक्षा ज़्यादा मुहैया कराए।
कैसे व्यक्ति को? कौन दे सक कौन दे सकता?
अब ये तो कोई भी हो सकता है।
अभी वाली सरकार, जो योगी जी वाली सरकार है।
आ, कह सकते हैं हाँ, बहुत अच्छा काम कर रही है।
गरीबों को क्या मिल रहा है? गरीब तो ऐसे मरे जा रहे हैं क्योंकि बेरोजगार हो गए, कारोबार भी नहीं ना। कहीं कंपनी टेंडरी मगर जा रहे हैं, 120 लो 220 लो, उसमें घर का खर्चा चल रहा है।
हम्म,
बत्ती के बिल तक तो जमा नहीं हो पा रहा। अगर छापा पड़ जाए तो पूरा घर अंदर जाए, उसके बाद कनेक्शन अलग से कट जाए। कारोबार में कहाँ इंटरेस्ट है? कौन सा कारोबार मिल रहा है? अगर राशन गेहूँ मिल रहा है वो भी सिलेंडर एक हज़ार रुपये है, सिलेंडर की भी बुकिंग नहीं करवा पा रहे हम लोग।
राशन फ्री मिल रही है ना?
राशन फ्री मिल रहा है सर, आटा दाल चावल भी नहीं मिल रहा है, सिर्फ आटा गेहूं और चावल मिल रहा है, यही मिल रहा है।
अच्छा
उसमें भी कटौती कर रहे हैं, उसमें भी यहाँ कोटेदार बता रहे हैं कि एक यूनिट पे चार ही किलो हमें मिल रहा है, हम चार ही किलो देंगे, अगर ज़्यादा कहोगे तो कारण निरस्त हो जाएगा, जो मर्जी वो करोगी तो गरीबों का कहाँ गुजारा।
अच्छा।